पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया पर बिग बॉस OTT सीजन 2 के विनर एलविश यादव और रनर अप अभिशेक मलहन के बीच कोल्ड वार चल रही है दोनों के फैन से एक दूसरे से सोशल मीडिया पर भिड़े हुए हैं बीच में अभिशेक मलहन ने रियाक्ट भी किया था सफाई दी थी तो इस पर एलविश ने जवाब दिया था कहा था कि जब नाम ही नहीं लिया तो वो बीच में क्यों बोलने लगे मतलब उन्हें पता है कि वो ही ऐसा कर रहे हैं अब नेगेटिव प्यार के कारण एलविश यादव एकदम परिशान हो चुके हैं उन्होंने अपनी ट्रोफी लॉट आने तक की बात कर दी है आखिर एलविश ने इतनी बड़ी बात क्यों कही आपको इस वीडियो में बताएंगे लेकिर उससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जबर करें मशकार मैं हूँ प्रेणा सागर और आप देख रहे हैं दवोकल नियूज अपने व्लॉग में एलविश यादव ने बिग बॉस ओटी टू की ट्रोफी को दिखाते हुए कहा भाई इसे ले लो और मुझे बख्ष दो इसे ले लो भाई देख लिया टुटर पर पोस्ट वोस्ट यार इसको कोरियर करवाओ हमारा पीछा छोड़ो भाई हाथ जोड रहा हूँ तुम लोगों के आग ये घोड़ा भी ले जाओ इसे ले जाओ ये ही में जड़ है ये घोड़ा भी ले जाओ ये भी वहीं का है बिग बॉस का हमें कुछ भी नहीं चाहिए क्या ही जिंदगी हो रखी है हमें चाहिए सुकून प्यार भरी जिंदगी जैसी हमारी पहले चल रही हमें ना चाहिए ये सारी चीज़े LV शियादद ने ट्रॉफी को उठा कर उस पर लिखे टेक्स को पढ़ा Big Boss OTT 2 Winner फिर कहा on record हूँ मैं वैसे मगर ये चाहिए तो इसे अपने घर पढ़ ले जाओ और ये सारी चीज़े back out देखी है मैंने सारी चीज़े मुझे इन सब का जिक्र करना भी नहीं है इतनी दिन बाद मैं अपने घर आया हूँ थोड़ी की देर के लिए हूँ मेरा काम धंदा बलकुल सही चल रहा है मुझे इन चीज़ों में पढ़ना नहीं है ना मुझे किसी की गैलत में लगना है मुझे अपना पैसा पुसा कमाना है अपने आपको प्रॉपटी की चिंता नहीं है गाडी और खरी करनी है इन चीज़ों से बाहरूम है इसकी दरकार है तो मुझे भाई एक बार मेसेज डाल दो बता दे कि अलविश यादव ने अभिशेक मलन पर आरोफ लगाया था कि यूटूबर ने उनके खिलाफ ट्विटर पर 25 लाख रुपए देकर नेगेटिव पियार करवाया है इसके बाद अभिशेक मलन ने जवाब दिया कि उन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया है आप किसे सपोर्ट करते हैं एलविश को या अभिशेक को डू लेटेस में इन दी कॉमेंट्स विलो और ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले